दोस्तों, the great Khali, इन्हें कौन नहीं जानता है। अगर the great Khali को इतिहास का सबसे ताकतवर wrestler कहा जाए तो भी कोई दो राय नहीं है। इन्होंने wrestling की दुनिया में कदम रखने के बाद हर एक फैन को अपनी फाइटिंग से चौंका दिया था। दोस्तों, खली ने साल दो हज़ार छह में wrestling की दुनिया में डेब्यू किया था। इसके बाद वह पहले भारतीय पहलवान बने और उन्होंने वर्ल्ड चैंपियन अपने नाम की। The great Khali का असली नाम दिलीप सिंह राणा है और खली ने साल दो हज़ार चौदह तक फुल टाइम wrestling की और अपने आठ साल के डब्ल्यू डब्ल्यू ई करियर में खली ने कई सारे बड़े रिकॉर्ड बनाए। खली ने wrestling छोड़ने के बाद नए भारतीय superstars को wrestling सिखाने का निर्णय लिया। डब्ल्यू डब्ल्यू ई में ग्रेट खली ने कई दिग्गजों का सामना किया और इस दौरान वह कुछ बड़े superstars को हराने में भी सफल रहे हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रेट खली के सबसे बड़ी जीत के बारे में, जिसमें उन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू ई के बड़े बड़े wrestlers को हार का स्वाद चखाया है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। The Undertaker. दोस्तों, the great Khali ने दो हज़ार छह में डेब्यू किया था और उन्होंने स्मैकडाउन में the Undertaker और मार्क हेनरी के बीच चल रहे मैच में इंटरफेयर करते हुए the dead man पर हमला किया। इसके बाद जजमेंटल ने दो हज़ार छह में दोनों superstars के बीच मैच देखने को मिला। इस मुकाबले में भारतीय सुपरस्टार ने डेडमैन को हराया था। ये एक बहुत ही चौंका देने वाली चीज थी, क्योंकि दोस्तों कोई भी फैन खली की जीत की उम्मीद ही नहीं कर रहा था। खैर, डब्ल्यू डब्ल्यू ई के सबसे बड़े सुपरस्टार पर खली ने एक बड़ी जीत हासिल की। इसके बाद खली यहीं नहीं रुके, उन्होंने कई और बड़े superstars को भी हराया। John Cena. दोस्तों, John Cena से जजमेंटल डे पी पी वी में बड़ी हार मिलने के बाद ये दोनों सुपरस्टार फिर से आमने सामने आए और इसके बाद दोनों का मुकाबला सैटरडे नाइट मेन इवेंट में देखने को मिला। और इस मैच में John Cena ने कई मौकों पर खली को हराने की पूरी कोशिश की, लेकिन वो खली को हराने में सफल ना हो सके और अंत में इस भारतीय दिग्गज ने कंपनी के बेबी फेस को पराजित कर दिया और John Cena को खली की यह दुश्मनी यादगार रही। Shawn Michaels. दोस्तों, Shawn Michaels W W E के सबसे बड़े superstars में से एक है और खली ने माइकल्स पर भी बड़ी जीत हासिल की। दरअसल दोस्तों, रो के एक एपिसोड में डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियनशिप के लिए नंबर वन कंटेंडर मैच देखने को मिला और इसे नो डिस्क्वालिफिकेशन मुकाबले में the great Khali ने माइकल्स को बुरी तरह पराजित किया। दोस्तों, इसे खली की बड़ी जीत कही जा सकती है, क्योंकि इसके बाद वर्ल्ड टाइटल स्टोरी लाइन में आए थे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें और साथ में हमारे चैनल Secret Rahasya Show को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।